नमस्कार आप देख रहे हैं सौगन टीवी और मैं हूँ आपके साथ तुशाथ विवेक अगनीहोतरी की हालिया रिलीज फिल्म दवैक्सिम वार बॉक्स ओफिस पर कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाई दर्शकों की तरफ से फिल्म को खराब रिस्पॉंस मिल रहे हैं वहीं दूसरी तरफ बॉक्स ओफिस पर शारुक खान की जवान च्छाई हुई है इस बीच अगनीहोतरी ने कि खान की फिल्मों पर मिसाना साथा है हाली में सिधार्थ करननिक से बातचीत के दौरान दिवेक अगनीहोतरी ने शारुक खान की फिल्म जवान को लेकर अपने रिव्यू साजा किया उन्होंने कहा कि जो भी उनके फिल्में आई है मुझे लगता है कि वह बेहत सुपरफिशियल थी फिल्म आक्शन के तौर पर काफी बहतर थी लेकिन विर्मान के हिसाब से जिस तरह की फिल्म को पेश किया गया है मैं उसे जरा भी सहमत नहीं थी साथ ही साथ यह भी आरुप लगाया कि शारुक की सोचल मीडिया एजेंसी ने मुझ पर अटैक किया आगे अग निहोतरी ने कहा कि मैंने हमेशा से उनकी तारीफी की है लेकिन मैंने जो अभी उनकी फिल्में देखी है वो मुझे बहुत सतही लगी है यह फिल्मेकिंग का स्टाइंगर्ड नहीं हो सकता वो इससे बहतर कर सकते हैं बता दे कि 28 सेतंबर 2023 को विवेक अगुन होतरी के फिल्म दा वैक्सीन वार रिलीज होती है दे कश्मीर फाइल्स के मुताबिक इस फिल्म को इतना खास रिस्पॉंस नहीं मिल रहा है रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म अब तक केवल 3 करोड की कमाई कर पाई है फिल्म में पल्लवी जोशी, नाना पाटिकर और अनुपम खेव जैसे बड़े एक्टर्स भी शामिल है वहीं शारू खान के फिल्म जवान की बात करें तो वर्ल्ड वाइड इसमें 1000 करोड का कलेक्शन पार कर लिया है वहीं देश में जवान अब तक 600 करोड का आकड़ा पार कर चुकी है इसे के साथ ये फिल्म हिंदी सिनमा में अब तक सबसे जादा कमाई करने वाली फिल्म बन चुकी है बताते कि जवान के बाद शारुक खान अब अपनी अगली फिल्म डंकी में भी नजार आने वाले है जो की 22 दिसमबर 2023 को सिनमा घरों में रिलीज होगी अब क्यासी लगी हमारी वीडियो कमेंट करकर जरूर बताएं और इसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें सौगंध टीवी धन्यवाद आप देख रहे हैं सौगंध टीवी सौगंध वतन की